ये कहानी जैनिफर नाम के एक बहुती खुबसूरत लड़की की उपर आधारित है जो लड़कों को हर वक्त अपना सब कुछ देने के लिए तैयार रहती है लेकिन इसके बदले में वो उनसे क्या क्या लेती है ये हम आज की इस एक्स्प्लेनेशन में देखने वाले हैं आज उसके पास उस पागल खाने की नर्स आती है और उसे खाना खाने के लिए पूछने लगती है पर तभी नीडी उस नर्स के पिछवाडे पर एक जोर से लात मारती है और उसको दूर फैक देती है उसी समय वहाँ पर दो सिक्योरिटी गाड़ आते हैं और नीडी को उठा कर एक सेल में बंद कर देते हैं अब यहाँ पर नीडी हम विवर्स को बताने लगती है कि मैं भी कभी नॉर्मल हुआ करती थी इसके बाद कहानी सीधा फ्लैश बैक में जाती है और हम एक टाउन को देखते हैं जिसका नाम होता है डैविल्स कैटल दरसल इस टाउन का नाम वह और कोई भी इस बारे में पता नहीं लगा पता अगले सेन में हम जैनीफर नाम के एक खुबसूरत लड़की को देखते हैं जो की कॉलेज की हैट शीर लीडर होती है जैनीफर अपने कॉलेज की सबसे सुनर और confident लड़की थी और वहीं हम जैनीफर की best friend नीडी को भी देख साथ में घचा घच मचाने का प्लैन बनाते हैं फिर निर्मल निरोद नीडी की सुरंग की खुदाई शुरू ही करने वाला होता है कि तभी अचानक वहाँ पर कवाब में हट्डी जैनिफर आ जाती है और वो नीडी को उसके साथ एक क्लब में चलने के लिए बोलती है अब य स्टंडो ने मिलकर जैनिफर की तितली का चमकादर बना दिया है फिज जैनिफर की मुलाकात एक लड़के से होती है जिसका नाम होता है टोनी ककड और वो उस कलब में एक बैंड चलाता है फिज जैनिफर टोनी ककड से बाते करती है और उसे ड्रिंक के लिए पूछती है ज और तुम उसे अपनी प्यारी तितली मत देना पर जैनिफर नीडी की बातों पर बिल्कुल भी ध्यान नी देती और वो टोनी ककड का प्रफोमेंस देखने के लिए चली जाती है अब उसकी प्रफोमेंस शुरू होने के कुछ टाइम बादी उस क्लब में आग लग जाती है और चारो तरफ भगदड मत जाती है सभी लोग वाँसे बाहर निकलने के लिए भाग रहे होते हैं और इस भगदड में बहुत सारे लोग कुछले भी जाते हैं फिर नीडी जैनिफर को अपने साथ वाश्रूम में ले जाती है और वो दोनों वाश्रूम की खिड़की खोल कर वाँसे बाहर निकल जाती है बाहर निकलते ही नीडी देखती है कि वो क्लब पूरी तरह जल चुका है और उसके अंदर लोग बाहर निकलने के लिए जोर जोर से चिला रहे हैं तब ही वाँ पर टोनी ककड आ जाता है और वो जैनिफर को अपने साथ चलने के लिए बोलता है नीडी उसे जाने के लिए मना कर देती है पर जैनिफर टोनी ककड के साथ जाने के लिए राजी हो जाती है और फिर वो टोनी ककड की वैन में बैट कर वाँ से चली जाती है पर नीडी को ये सब बिलकुल भी अच्छा नहीं लगता कि जैनिफर कुछ अंजान चूतियों के साथ चली गई है फिर घर पर नीडी को जैनिफर की बहुत चिंताओने लगती है इसलिए नीडी अपने बॉइफेंड निर्मल निरोत को फोन लगाती है और उसे सारी बाते बता देती है नीडी बहुत जदा घबराई हुई थी कि वो लोग जैनिफर के साथ कुछ करना दें तब ही नीडी के दरवाजे पर कोई नौक करता है और नीडी देखने के लिए नीचे चली जाती है फिर वो जैसे ही दरवाजा खोलती है तो वो देखती है कि वहाँ पर कोई नहीं होता फिर वो दरवाजा बंद करके वहाँ से जाने ही लगती है कि तब ही उसको नीचे के रूम से किसी की आवाज आने लगती है फिर नीडी उस रूम के अंदर जाती है तो वो देखती है कि वहाँ पर जैनिफर खड़ी है और उसके पूरे शरीर पर खून लगा हुआ है इसके बाद जैनिफर नीडी का फिरिच खोलती है और उसमें से कच्चा मास निकाल कर खाने लगती है अब नीडी जैनिफर को देखकर बहुँ डर जाती है और उससे बात करने की कोशिश करती है पर जैनिफर वहाँ पर कफी डरावनी आवाजे निकालने लगती है और फिर वह अपने मूं से कोई काला लिक्विड निकाल कर वहाँ से चली जाती है फिर एगली सुबह कॉलेज में नीडी जैनिफर और कल रात के बारे में सोची रही होती है कि तभी वहाँ पर जैनिफर आ जाती है जो बिल्कुल ठीक लग रही थी अब नीडी जैनिफर से कल रात के बार में बात करने लगती है पर तभी वाँ पर प्रोफेसर चूतरमल आ जाते हैं और पिछली रात कलब में मरेवे लोगों के बारे में बात करने लगते हैं वही जैनिफर प्रोफेसर चूतरमल की बाते सुनकर हसने लगती है जो की नीडी को काफी अजीब लग रहा था दूसी तरफ हम इसकूल की फुटबॉल टीम के कैप्टन जुनजुनु को देखते हैं जो की ग्राउंड में अकेला खड़ा होता है जुनजुनु अपने मरेवे दोस्तों के बारे में सोचकर बहुत दुखी होता है पर तब भी उसके पास जैनिफर आती है वहाँ जाते ही वो दोनों चुम्मा चाटी करना शुरू कर देते हैं पर कुछी देर में जंगल के सारे जनवर वहाँ पर आ जाते हैं और उन लोगों को चुम्मा चाटी करते हुए देखने लगते हैं जुनजुनु को ये देखकर काफी अजीब लग रहा था पर तबी वो जैनिफर को देखता है जिसका मुँ अचानक किसी जानवर की तरह खुल कर बढ़ा हो जाता है और फिर वो जुन जुनु को मार डालती है वहीं जुन जुनु की चीक सुनकर प्रोफेसर चूतरमल वहाँ पर आता है और वहाँ पर जुन जुनु को मरावा देखकर उसकी फटकर चौसट हो जाती है इसके बाद वो पुलिस को इनफॉर्म कर देता है और पुलिस वाँ पर खुनी का पता लगाने में लग जाती है दूसी तरफ नीडी और जैनिफर फोन पर बात कर रही होती है और नीडी जैनिफर को बताती है कि मैं इस टाउन में हो रही इन घटनाओं से बहुत परिशान हो चुकी हूँ पर वहीं जैनिफर को इन सब बातों से कोई फरक नी पड़ता और वो बाते करते वे एक लाइटर से अपनी जीब को जला देती है पर तबी हम देखते हैं कि उसकी जीब कुछी सेकेंड में वापस नॉर्मल हो जाती है जिसको देखकर हम व्यूवर्स को पता चलता है कि जैनि पता तुमको मैसेज कर दूँगी फिर रात को जब तैमूर उस आड्रेस पर पहुंचता है तो वो देखता है कि वो बिल्डिंग पूरी तरह सुनसान है और वहाँ पर बहुत अंधेरा है तबी जैनिफर वहाँ पर आती है और तैमूर के बास आकर उसे किस करने लगती है इसी दोरान तैमूर नोटिस करता है कि जैनिफर की आखों का कलर चेंज हो रहा है अब ये देखकर तैमूर डर जाता है और वहाँ से भागने की कोशिश करता है पर उसी वक्त जैनिफर तैमूर पर हमला कर देती है और उसे मार कर खा जाती है दूसी तरफ हम नीडी को जो कि अपने बॉइफेंट के साथ पलंग तोड रही होती है लेकिन तभी वहां पर उसको जैनिफर दिखाई देती है जिसको देखकर वो काफी ज़्यादा डर जाती है और उठकर वहां से चली जाती है नीडी कार ड्रायव करकर अपने घर जा रही होती है पर तभी रास्ते में उसे जैनिफर दिखाई देती है जो उसके कार के उपर जंप करती है अब ये सब देखकर नीडी की भी फटकर 64 हो जाती है और वो घर आकर रोने लगती है इसके बाद वो जैसे ही अपने रूम में जाती है तो वो देखती है कि जैनिफर वही पर है फिर जैनिफर नीडी क कभी मूड खराब हो जाता है क्योंकि मेन काम तो रूकी गया था इसके बाद जैनिफर नीडी को उस रात के बारे में बताती है जिस रात क्लब में आग लगी थी यहाँ पर हमें पता चलता है कि उस राद टोनी ककड जैनिफर को उसी जरने के पास ले कर गया था और वहां पर तोनी ककड और उसका band सक्सेस पाने के लिए शैतान को जैनिफर की बली देने वाले थे फिर वहाँ पर टोनी ककड जैनिफर से पूछता है कि क्या तुम seal pack ओ अब जैनिफर काफी डरी वी थी इसलिए वो जूट बोल देती है कि हां मैं seal pack हूँ इसके बढ़ टोनी ककड जैनिफर के पेट में चाकू मार देता है और उसे उस जरने में फैंक देता है अब टोनी ककड ने तो अपना रिचुल कम्पलीट कर लिया था और अब उसे लग रहा था कि उसका बैंड फेमस हो जाएगा लेकिन उसके प्रोसेस में एक कमी थी और वो जैनिफर को वहां से जाने के लिए बोलती है और फिर जैनिफर भी उसके घर की विंडो से कूत कर वहां से चली जाती है फिर एगले दिन नीडी जैनिफर के साथ जो कुछ हो रहा था उसके बार में पता लगाने लाइबरेरी जाती है और वहां पर कुछ बुक्स पढ़ने के बाद नीडी को ये पता चलता है कि टोनी ककड और उसके बैंड ने जैनिफर को सील पैक समझ कर उसकी बली दे दी थी पर वही जैनिफर की बोड़ी पर डैविल ने दबजा कर लिया जिस वरे से उसके अंदर डैविल की पावर्स आ गई है यहाँ पर नीडी को ये भी पता चलता है कि अगर जैनिफर को सुन्दर रहना है तो उसे इंसानों को मार कर खाते रहना होगा और जैनिफर को मारने का एक तरीका है उसके दिल पर वार करना अब नीडी को ये डर लगने लगता है कि कहीं जैनिफर उसके बॉइफेंड निर्मल निरोध को भी ना मार डाले इसलिए नीडी निर्मल निरोध के पास जाती है और उससे ब्रेक अप कर लेती है साथ ही वो उसे ये भी बताती है कि जैनिफर अब एक डैविल बन चुकी है पर इस पर निर्मल निरोद उसकी बातों पर विश्वास नहीं करता और वहां से चला जाता है उसी रात इस्कूल में एक डांस पार्टी होती है और सबी लोग उस पार्टी में जाने के लिए तैयार हो रहे होते हैं तबी नीडी भी सबसे पहले उस पार्टी में पहुँच जाती है और वहां पर निर्मल निरोद का इंतजार करने लगती है दूसी तरफ निर्मल निरोत पैदली अपने घर से उस पार्टी में जा रहा होता है तब ही रास्ते में उसे जैनिफर मिलती है और उसे नीडी के बारे में बताने लगती है जैनिफर उसे बताती है कि स्कूल टाइम में नीडी के मौत के कुए में बहुत सारे लड़कों ने अपनी बाइक चलाई है अभी सभी बाते सुनकर निर्मल निरोत काफी सैड हो जाता है पर तबी जैनिफर उसे रिजाने लगती है और उसके साथ गचा गच करने के लिए उसे लेकर एक सुनसान जगे पर आ जाती है वही पार्टी में नीडी को ऐसा एसास होने लगता है कि शायद जैनिफर उसके बॉइफरेंड के साथ कुछ बुरा करने वाली है इसलिए वो परेशान होकर निर्मल निरोत को डूढने के लिए पार्टी से बाहर आ जाती है दूसरी तरफ जैनिफर निर्मल के साथ गचा गच करने की कोशिश करती है पर तबी निर्मल उसे बताता है कि वो अभी भी नीडी से बहुत प्यार करता है अब इस बात से गुस्सा होकर जैनिफर निर्मल को पानी में गिरा देती है और उसको मारने के लिए उसके पास आने लगती है पर तबी वापन नीडी आ जाती है और अब जैनिफर उन दोनों को ही मारने की कोशिश करती है फिर लड़ाई के दोरान निर्मल निरोत की वहीं मौत हो जाती है और जैनिफर वहाँ से भाग जाती है अब नीडी को निर्मल निरोत की मौत से बहुत दुख होता है और अगले ही सीन में नीडी जैनिफर के घर पर जाकर उस पर हमला कर देती है वहाँ उन दोरों में काफी लड़ाई होती है जिस दोरान जैनिफर नीडी के कंदे पर काट लेती है जिसके बाद नीडी जैनिफर के दिल परवार करती है और उसे मार डालती है फिर कुछ दिर बाद जैनिफर की मौम वहाँ पर आती है और वो नीडी को जैनिफर को मारते हुए देख लेती है अब जैन जाती है और वहां से सीधा उस जरने के पास जाती है जहां पर जैनिफर की बली दी गई थी अब फिल्म के लास सीन में हम देखते हैं कि टोनी ककड और उसका बैंड काफी फेमस हो गया है पर कुछी दिनों के अंदर उसके बैंड के सबी लोग मारे जाते हैं और सीसी टीवी फूटेज से पता चलता है कि नीडी ने ही जैनिफर का बदला लेने के लिए उनको मार डाला है और फिर इसी के साथी ये फिल्म यहीं खत्म हो जाती है